Hello friends, welcome to SF Education. Today in this video we are going to discuss 5th of August complete current affair. चलिए तो इस आज की वीडियो में हम डिस्कस करेंगे 5 अगस्त के पूरे Current Affairs. ये पूरे Current Affairs आपको MCQs के थ्रू आपको मिलेंगे, ठीक है। तो पूरे Current Affairs को लास्ट तक देखना है ताकि इसके रिगार्डिंग जो भी क्वेश्चन के रिगार्डिंग जितने भी एक्सप्लेनेशन है, जो एक्स्ट्रा एक्सप्लेनेशन दिया जाता है वो सारा आपको अच्छे तरीके से समझ में आ सके, ठीक है। तो पूरा वीडियो लास्ट तक देखना है और स्किप बिल्कुल भी नहीं करना है, ठीक है। इसलिए सबसे पहले अगर कोई भी चैनल पे नया आया हो तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए एंड बेल आइकन को प्रेस करके ऑन कर दीजिए ताकि आपको इसके रिगार्डिंग जो भी इंपॉर्टेंट नोटिफिकेशंस हो और जो भी लेटेस्ट अपडेट हो वो आपको तुरंत मिल सके, ठीक है। चलिए फर्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं। First question is the Arctic Home in the Vedas is a historic book on the origin of Aryanic written by dash, ठीक है। क्वेश्चन ये पूछ रहा है कि जो Arctic Home in the Vedas, ठीक है, ये एक बुक का नाम है जो एक हिस्टोरिक बुक है, इसका ओरिजिन ऑफ ओरिजिन जो कहाँ का है, ये आर्यनिक मतलब आर्यवेद आर्यवेद साइड वहाँ से है। तो ये बुक किसके द्वारा लिखी गई है? ऑप्शन है लाल बहादुर शास्त्री, मोतीलाल नेहरू, बाल गंगाधर तिलक एंड सुभाष चंद्र बोस, ठीक है। तो वीडियो को पॉज करके आंसर दीजिए, उसके बाद इसके बारे में एग्जैक्ट एक्सप्लेनेशन को डिस्कस करेंगे। चलिए समझ लेते हैं इसके बारे में आखिर राइट आंसर क्या है। इसका जो राइट आंसर है आपका ऑप्शन सी है, ऑप्शन सी बाल गंगाधर तिलक, ठीक है। इन्होंने ये बुक को लिखा है the Arctic Home, sorry the Arctic Home in the Vedas is a historic book on the origin of Aryanic, ठीक है। जिसका ओरिजिन कहाँ से है? इसका ओरिजिन आर्य, ठीक है, जो आर्य आए थे ना वहाँ से इसका ओरिजिन था। अब ये जो Arctic Home in the Vedas is a historic book है जिसका ओरिजिन आर्यनिक पीपल द्वारा किया गया था बाय गंगा बाय the बाल गंगाधर तिलक। ये एक मैथमेटिशियन है, a mathematician turned astronomer, historian, journalist, philosopher and the political leader of India, ठीक है। तो बाल गंगाधर तिलक को तो आप सभी लोग जानते हैं, ये थे कौन? तो ये एक मैथमेटिशियन थे जो बाद में कुछ समय के बाद एक एस्ट्रोनॉमर, सॉरी थोड़ा सा स्लाइड डिस्टर्ब हो रही है, ये एस्ट्रोनॉमर थे, उसके बाद हिस्टोरियन, फिर journalist, philosopher and at the end of the आप इनको एक पॉलिटिकल लीडर के तौर में जानते हैं, ठीक है, जो एक फ्रीडम फाइटर की तरह इन्होंने वर्क किया था। ये जो बुक है इसको रिटर्न किया गया, मतलब लिखा गया था एंड ऑफ 1898 में, बट इसका जो फर्स्ट पब्लिकेशन हुआ था ये हुआ था मार्च 1903 इन पुणे में हुआ था, ठीक है। तो रिसेंटली कुछ समय हम बाल गंगाधर तिलक की अभी एक न्यू एनिवर्सरी को मनाने जा रहे हैं, तो उसके लिए क्या ये न्यूज़ में था, तो उनके रिगार्डिंग जो भी इन्फॉर्मेशन थी वो हमको पता होना चाहिए क्योंकि डायरेक्टली इस तरीके की बुक जो न्यूज़ में रहती है ये आपसे पूछ ली जाती है एग्जाम में। नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं। Next question is recently Polona Polon Polonnaruwa district Polonnaruwa district was in news, which of the statement given below is or are true with regard to it, ठीक है। जो पोलोनरोवा डिस्ट्रिक्ट है ये अभी न्यूज़ में था, तो इसके रिगार्डिंग कौन सी स्टेटमेंट करेक्ट है, फिर हम देखेंगे इसके बारे में और भी इन्फॉर्मेशन। फर्स्ट है the district is known internationally for its evocative rock cut Buddha sculpture and ancient city, ठीक है। ये जो डिस्ट्रिक्ट है इसको इंटरनेशनली जाना जाता है क्योंकि यहाँ का जो इसका जो एक इकोकेटिव रॉक कट बुद्धा का स्कल्पचर है, मतलब जो बुद्धा की जो मूर्ति है वो रॉक को काट के बनाई गई है, ठीक है। मतलब पहले वो काफ़ी बड़े बड़े रॉक थे, उनको काट के उन्हीं में उसकी स्कल्पचर को बना दिया गया है। और इसकी जो एंशिएंट सिटी है, मतलब अपनी पुरानी सिटी होने के नाते, एक आधुनिक सिटी होने के नाते इसको जाना जाता है। सेकंड स्टेटमेंट है it is a UNESCO world heritage site, तो क्या ये यूनेस्को की वर्ल्ड हेरिटेज साइट है। थर्ड स्टेटमेंट है it is called Sri Lanka's rice hub, इसको श्रीलंका का राइस हब कहा जाता है। ऑप्शन हैं आपके one only, two and three only, sorry one and two only, one two and three only and D none of the above. Video को पॉज करके आंसर दीजिए। चलिए पहले समझ लीजिए इसके बारे में आखिर ये न्यूज़ में क्यों थी। तो देखिए हुआ क्या, जो पोलोना, जो आपका पोलोनरोवा डिस्ट्रिक्ट है, जिसको आप इंटरनेश-, इंटरनेशनली जो इसके रॉक कट स्कल्पचर के नाम से जाना जाता है, इसीलिए ये न्यूज़ में थी कि क्योंकि यहाँ पे ये जो बुद्धा की जो पेंटिंग है इसको रॉक कट मतलब रॉक को काट कर इसको बनाया गया है, जो एक एंशिएंट सिटी है और जो क्या है यूनेस्को वर्ल्ड हेरिटेज का साइट भी है। And that one stand for popular historic traces to the Cholas, ठीक है, जो चोला, चोला जो लीडर्स थे ना उनके अकॉर्डिंग इसको जाना जाता था, ठीक है। मतलब जो एक हिस्टोरिकली ट्रेसेस था, जो किसके जो हिस्ट्री, जो हिस्ट्री के कुछ ट्रेसेस थे वो किसके रिगार्डिंग थे, वो चोलास, जो चोलास के लीडर थे उनके रिगार्डिंग पे थे, ठीक है। तो ये भी याद रखना है कि ये कौन से जो रूलर थे उससे रिलेट करती है, तो ये जो चोलास के जो रूलर थे उनसे रिलेट करती है। And it is also the country's rice bowl, इसको कंट्री का राइस बाउल कहा जाता है। With the district farmers producing the highest amount, ठीक है, जहाँ पे इस डिस्ट्रिक्ट में सबसे ज़्यादा हाईएस्ट अमाउंट में राइस को उगाया जाता है। Approximate three lakh metric ton last year इसको यहाँ पे जो पैडी की फसल हुई थी जो, ठीक है, यहाँ पे, यहाँ से केवल थ्री लाख मैट्रिक टन कहाँ से हुई थी, आपके पोलोना, जो आपका पोलोनरोवा डिस्ट्रिक्ट है यहाँ से हुआ था, ठीक है। इसलिए जो आपकी राइट आंसर है ये आपका ऑप्शन सी राइट हो जाता है, जिसमें तीनों की तीनों स्टेटमेंट आपकी यहाँ पे सही हो जाती है, ठीक है। I hope आपको ये अच्छे तरीके से समझ में आ गया होगा जो पोलोना, जो पोलोनरोवा डिस्ट्रिक्ट है ये न्यूज़ में क्यों था, क्योंकि यहाँ पे जो बुद्धा की स्कल्पचर जो पेंटिंग है इसको रॉक कट तौर पे बनाया गया है, जो यही एक यूनेस्को वर्ल्ड हेरिटेज का साइट भी है और साथ साथ ये श्रीलंका का एक राइस हब भी कहा जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं। Next question is consider the following statements about electronic vaccine intelligence network, ठीक है। तो ई विन के बारे में तीन स्टेट, दो स्टेटमेंट दिए, आपको बताना कौन सी स्टेटमेंट करेक्ट है। फर्स्ट है it is an innovative technological solution aimed at strengthening immunization supply chain system across the country, ठीक है, कि ये एक इनोवेटिव एक टेक्नोलॉजिकल सोल्यूशन है जिसका एम ये है ताकि स्ट्रेंथनिंग करना इम्यूनाइजेशन को, सब, इम्यूनाइजेशन की सप्लाई चेन सिस्टम को पूरी कंट्री में। सेकंड स्टेटमेंट है this is being implemented under national health mission by ministry of health and family welfare. इसको इम्प्लीमेंट किया जा रहा है नेशनल हेल्थ मिशन के द्वारा, मतलब नेशनल हेल्थ मिशन के अंदर इसको इम्प्लीमेंट किया जा रहा है किसके द्वारा, ministry of health and family welfare के द्वारा। तो कौन सी स्टेटमेंट करेक्ट है, ठीक है, यहाँ देखना क्या पूछा गया, ध्यान सुनना, यहाँ पे करेक्ट नहीं इनकरेक्ट पूछा गया है, ठीक है। और आपके ऑप्शन है only one, only two, both one and two and neither one not two. Video को पॉज करिए एंड आंसर दीजिए।
चलिए इस पहले समझ लीजिए इसके बारे में, जो इवन के बारे में कुछ चीज़ें। जो इवन है, even an innovative technological solution जिसका एम है स्ट्रेंथनिंग करना इम्यूनाइजेशन सप्लाई चेन को सिस्टम अक्रॉस द कंट्री, ठीक है। तो ये बिल्कुल सही स्टेटमेंट हो गई। सेकंड है this is being implemented under National Health Mission by Ministry of Health and Family Welfare, ठीक है। तो इसको किसके अंदर, Ministry of Health and Family Welfare के अंदर इसको इंप्लीमेंट किया जा रहा है। And it aim to provide real time information on vaccine stocks and flow and storage temperature across all, uh, all cold chain points of the country, ठीक है। इसका एम क्या है कि रियल टाइम इन्फॉर्मेशन प्रोवाइड करना वैक्सीन स्टॉक के लिए, जो वैक्सीन स्टॉक एंड फ्लो का और स्टोरेज टेम्परेचर, ठीक है, and storage temperatures across all cold chain point in the country, जहाँ पे भी कोल्ड चेन पॉइंट्स है वहाँ पे स्टोरेज टेम्परेचर को प्रोवाइड कराना। And this system has been used with the requisite customization during the COVID pandemic for ensuring continuation of the essential immunization service and protecting the children and pregnant mothers against vaccine preventable disease, ठीक है। इस सिस्टम में ये डेवलप किया जाएगा कि जो रिक्विजाइट कम्युनि जो रिक्विजाइट जो भी बहुत ज़्यादा ज़रूरी कस्टमाइजेशन है ड्यूरिंग द कोविड नाइन्टीन पेंडेमिक, उसको इंश्योर करना ताकि जो एक कंटिन्यूएशन बनी हो जो एसेंशियल इम्यूनाइजेशन की वो पूरी होती रहे और हम प्रोटेक्ट कर सके चिल्ड्रन को, प्रेग्नेंट मदर्स को, किसके खिलाफ, अगेंस्ट वैक्सीन प्रिवेंटेबल डिसीज़, ठीक है, ताकि जिस डिसीज़ को वैक्सीन से रोकना है उसको हम नॉर्मली तौर पर उसको अच्छे तरीके से बचा सके। तो ये इसका सिस्टम वर्क हो गया, ठीक है। तो यहाँ पर राइट आंसर क्या है, यहाँ पर जो राइट आंसर है आपका ऑप्शन डी हो जाता है, मतलब दोनों की दोनों स्टेटमेंट आपकी यहाँ पे सही है, लेकिन आपसे क्या पूछा गया था, इनकरेक्ट, तो इनकरेक्ट तो कोई भी नहीं है, इसलिए राइट आंसर क्या हो जाएगा, डी, ठीक है। तो डी आपको याद रखना, D is your right answer. Next question पर चलते हैं। Next question is the United Nation Economic Commission for Europe, जिसको यूएनईसी बोलते हैं, ये कन्वेंशन है on access to information, public participation in decision making and access to justice in environmental matter is also known as, ठीक है। तो ये जो आपका यूएनएससी है, ठीक है, जो क्या करता है, ये एक्सेस प्रोवाइड करता है इन्फॉर्मेशन के लिए, पब्लिक पार्टिसिपेशन के लिए, decision making and access to justice and environmental matter, ठीक है, इन सभी चीज़ों के लिए क्या प्रोवाइड कराता है, एक्सेस प्रोवाइड कराता है। तो इसको और किस कन्वेंशन के नाम से ना जाना जाता है, देखिए डायरेक्टली एग्जाम में इस तरह के कन्वेंशन पूछे जाते हैं, तो आपको पता होना चाहिए कि इस तरह के कन्वेंशन को क्या कहते हैं। ऑप्शन है आरहस कन्वेंशन, सेकंड है MARPOL convention, third London convention and four Osler convention. Video को पॉज करिए एंड आंसर दीजिए। ओके, समझ लीजिए पहले यहाँ पे राइट आंसर क्या है। यहाँ पे जो राइट आंसर है आपका ऑप्शन ए है। इजी क्वेश्चन तो थोड़ा सा आपका आरएस कन्वेंशन है, ठीक है, ये क्या ये प्रोवाइड कराता है आपको, आई थिंक आपको यहाँ पे समझ में आ गया, थोड़ा एक्सप्लेनेशन डीप में चल के आगे समझते हैं। जो आरएस कन्वेंशन है ये ग्रांट करता है पब्लिक राइट्स को रिगार्डिंग एक्सेस टू इन्फॉर्मेशन, ठीक है, जो भी पब्लिक के राइट्स होते हैं उनको क्या कराता है, उनको एक्सेस प्रोवाइड कराता है ताकि वो इन्फॉर्मेशन ले सकें, ठीक है, पब्लिक पार्टिसिपेशन कर सकें and access to justice, justice पाने के लिए आगे जा सके, and government decision making processes on matters concerning the local, national and transboundary environmental. तो इन सभी चीज़ों में जो पब्लिक के राइट्स हैं वो सभी वर्क करेंगे, ठीक है। तो ये कौन सा आपको कन्वेंशन प्रोवाइड कराता है, तो ये आपका आर एस जो आपका आर एस कन्वेंशन है ये आपको ये राइट प्रोवाइड कराता है, ठीक है, जो United Nation Economic Commission and for Forum convention के नाम से भी जाना जाता है, ठीक है। तो ये भी आपको याद रखना है। नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं। Next question is consider the following statements regarding the Covishield, ठीक है। कोविशील्ड कन्वेंशन जो आपको इसके बारे में दो स्टेटमेंट दिए, बताना कौन सी स्टेटमेंट करेक्ट है। फर्स्ट है it is an antiviral textile technology that is added to the fabric during the final stage of the manufacturing process, ठीक है, कि ये it is an antiviral textile technology, ये एक एंटीवायरल टेक्सटाइल टेक्नोलॉजी है जो कि एडेड की गई है to the fabric during the final stage of the manufacturing process, ठीक है, जिसको final stage of the manufacturing process के जरिए इसको ऐड किया गया, ठीक है, याद रखना फाइनल स्टेज के बारे में बताया जा रहा है। सेकंड है it has been developed by the Oxford University, इसको ऑक्सफोर्ड यूनिवर्सिटी यूनिवर्सिटी के द्वारा डेवलप किया जा रहा है। तो कौन सी स्टेटमेंट करेक्ट है? ऑप्शन है only one, only two, both one and two and other one not two. Video को पॉज करिए एंड आंसर दीजिए। चलिए समझ लीजिए कौन सा राइट आंसर है। यहाँ जो राइट आंसर है आपका ऑप्शन बी है। अब ऑप्शन बी क्यों करेक्ट है? ऑप्शन बी करेक्ट है क्योंकि इसको ऑक्सफोर्ड यूनिवर्सिटी के द्वारा बना तो जा रहा है, ये बिल्कुल सही स्टेटमेंट है, but it is not at the final stage, ये अपनी सेकेंड एंड अभी थर्ड स्टेज, ठीक है, ये भी इन दोनों स्टेज पे इसको मैन्युफैक्चरिंग प्रोसेस की जा रही है, ना कि फाइनल स्टेज, इसलिए ये स्टेटमेंट आपकी गलत हो जाती है। थोड़ा सा और समझ लीजिए। देखिए Covishield is a potential vaccine against SARS CoV two, ठीक है, SARS CoV two it is a virus name of the COVID nineteen, ठीक है, ये याद रखना है। That is that has been granted approval for phase second and phase third clinical trial, जैसा कि मैंने आपको पहले बताया ना, phase third and phase third के लिए क्लिनिकल क्लिनिकल ट्रायल प्रोवाइड करा रहा है इंडिया में, किसके द्वारा? Drug controller general of India के द्वारा, जिसको डी सी जी आई कहा जाता है। अब it is an it is the C H A D O X one, जिसको novel corona virus nineteen vaccine develop हुई है बाय द ऑक्सफोर्ड यूनिवर्सिटी के द्वारा। ये नाम है वैक्सीन का, आपको याद रखना है, ठीक है, this is the name of the vaccine, ठीक है। ये किसके किसके द्वारा डेवलप की गई है? तो ये ऑक्सफोर्ड यूनिवर्सिटी द्वारा डेवलप की गई है, ठीक है। तो नाम भी याद रखना, शायद आपको इस तरीके का स्टेटमेंट आपको क्वेश्चन में मिल जाए और वहाँ पे डायरेक्टली आपको मतलब जल्दी से दिमाग में ना आए, इसलिए नाम को याद रख लीजिएगा। और the Serum Institute of India, India का जो सीरम इंस्टीट्यूट है, partner in production of the vaccine, ठीक है, इस इंस्टीट्यूट, ये जो इंस्टीट्यूट है ये इस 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 वैक्सीन को डेवलपमेंट करने के लिए क्या कर रहा है, उसमें प्रोत्साहन दे रहा है, ठीक है, वो पार्टनरशिप बता रहा है। And has name the product as Covishield, जिसका नाम क्या रखा गया है, इसका नाम कोविशील्ड रखा गया है। तो ये भी आपको याद रखना है, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं। Next question is consider the following statements regarding the innovation for defence excellence framework. Defence मतलब आपसे innovation for defence excellence framework के ऊपर दो स्टेटमेंट दिए, बताना कौन सी स्टेटमेंट करेक्ट है। फर्स्ट है it is an initiative of the NITI Aayog and Atal innovation mission, कि ये जो इनिशिएटिव है ये नीति आयोग और अटल इनोवेशन मिशन का है। सेकंड है it aim at creation of an ecosystem to foster innovation and technology development in defence and aerospace in India. कौन सी स्टेटमेंट करेक्ट है? ऑप्शन है only one, only two, both one and two and either one not two. Video को पॉज करके आंसर दीजिए।
चलिए समझ लीजिए राइट आंसर क्या है। राइट आंसर यहाँ पे इसका बी है। क्यों बी सी है? एक कॉमन सेंस का स्टेटमेंट यहाँ पे ये दिए कि it is initiative NITI Aayog and Atal innovation, Atal innovation mission, ठीक है। देखिए यहाँ पे पूरा प्रोग्राम किसके ऊपर बेस्ड है? पूरा प्रोग्राम डिफेंस के ऊपर बेस्ड है। सेकंड स्टेटमेंट आपकी करेक्ट है, ठीक है। सेकंड स्टेटमेंट क्यों करेक्ट है? क्योंकि ये क्रिएशन करेगा और इकोसिस्टम को और ज़्यादा फॉस्टर करेगा, फॉस्टर करेगा इनोवेशन के लिए, ठीक है, टेक्नोलॉजी डेवलपमेंट के लिए। किसके अंदर? Defence and aerospace in India, मतलब डिफेंस एंड एरोस्पेस सेक्टर के अंदर, ठीक है। तो जब डिफेंस रिलेटेड थिंक है तो वहाँ पे नीति आयोग जो हमारा थिंक टैंक है और अटल, अटल इनोवेशन मिशन है जो थिंक टैंक के अंदर वर्क करता है वो यहाँ पे वर्क नहीं करेगा। तो फर्स्ट स्टेटमेंट आपकी गलत हो जाती है, इसलिए राइट आंसर क्या हो जाएगा? बी हो जाएगा, ठीक है। तो इसके अंदर वर्क करने वाली कौन सी जो एजेंसी है, तो ये आपकी मिनिस्ट्री ऑफ डिफेंस है, ठीक है। मिनिस्ट्री ऑफ डिफेंस इसको आगे बढ़ाएगी। सेकंड है स्टेटमेंट टू करेक्ट, करेक्ट है, जैसा कि मैंने आपको बताया ना, it was launch with the aim of the achieve self reliance and to foster innovation, ठीक है। सेल्फ रिलायंस जो अपना आत्मनिर्भर भारत अभियान है, ठीक है, आत्मनिर्भर भारत एटीबी, ठीक है, आत्मनिर्भर भारत अभियान, ठीक है, एटीबी है जिसको बोलते हैं, इसी के अंदर इसको वर्क किया जा रहा है ताकि सेल्फ रिलायंस एंड फॉस्टर कर सके और इनोवेशन को, टेक्नोलॉजी को डेवलपमेंट करने के लिए डिफेंस एंड एरोस्पेस सेक्टर में, ठीक है, by by engaging industries including MSME, startups, individual innovators and R and D institute and academic academia, ठीक है। तो इसके अंदर बहुत सारी एजेंसीज वर्क करेंगी, ठीक है, जो आपकी इंडस्ट्रीज हो सकती हैं, एमएसएमई हो सकती हैं, काफ़ी स्टार्टअप्स होंगे, ठीक है, रिसर्च एंड डेवलपमेंट इंस्टीट्यूट्स होंगे, इंडिविजुअल इनोवेटर्स होंगे, तो बहुत सारे लोग यहाँ पे वर्क करेंगे, तो ये भी याद रखना, ठीक है। और ये जो इनिशिएटिव ये प्रोवाइड करेगा हमको ग्रांट्स एंड फंडिंग और जो other supporters to carry out वो भी कर सके रिसर्च एंड डेवलपमेंट में कुछ अपना और ज़्यादा फंड वहाँ पे हम प्रोवाइड करा सकें, which has good potential for the future adoption for Indian defence and the aerospace needs, ठीक है, जो फ्यूचर के लिए काफ़ी ज़्यादा Indian defence and aerospace field के लिए बहुत अच्छा होगा। और जो आईडीएक्स है ये फंडेड करेगा और जो मैनेज किया जाएगा बाय डिफेंस इनोवेशन ऑर्गेनाइजेशन जिसको डीआईओ कहते हैं, तो ये भी याद रखना है। नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है consider the following statements regarding the purchasing manager index, ठीक है। परचेसिंग मैनेजर इंडेक्स के ऊपर दो स्टेटमेंट, आपको बताना कौन सी स्टेटमेंट करेक्ट है। फर्स्ट है it is a survey based economic indicator that evaluate the perception of purchasing manager at different business, ठीक है। ये एक सर्वे जो बेस्ड है इकोनॉमिक इंडिकेटर के ऊपर जो एवेल्युएट करता है perception of purchasing manager at different business, ठीक है, जो परसेप्शन देखता है जिस तरीके से परचेसिंग की जाती है मैनेजर्स एट डिफरेंट बिजनेस, ठीक है, अलग अलग बिजनेस में किस तरीके का परचेसिंग किया जा रहा है उसके परसेप्शन, उसके परसेप्शन को चेक करता है। तो कौन सी स्टेटमेंट करेक्ट है? फर्स्ट। सेकंड है a figure above 50 denotes expansion in business activity, जो फिगर है वो अबव 50 डिनोट्स है एक्सपेंशन हुआ इसमें बिजनेस एक्टिविटी के अंदर। तो कौन सी स्टेटमेंट करेक्ट है? ऑप्शन है only one, only two, both one and two and neither one nor two, ठीक है। तो वीडियो को पॉज करिए एंड आंसर दीजिए, उसके बाद इसके बारे में कंप्लीट डिस्कशन में डिस्कस करते हैं।
यहाँ जो राइट आंसर है ये आपका ऑप्शन सी है। ऑप्शन सी मतलब आपकी फर्स्ट स्टेटमेंट भी राइट है, जिसमें इट इज़ अ सर्वे दिया है जो बेस्ड है इकोनॉमिक इंडिकेटर के ऊपर, ठीक है। और परचेसिंग के ऊपर जो सर्वे होते हैं वो अधिकतम इकोनॉमिक, इकोनॉमिक इंडिकेटर के ऊपर ही बेस्ड होते हैं, जो इवेल्युएट करते हैं perception of purchasing manager at different business के ऊपर। सेकंड स्टेटमेंट भी करेक्ट है, जो फिगर है ये अबव फिफ्टी डिनोट्स के ऊपर, मतलब फिफ्टी डिनोट्स कर रहा है जो एक्सपेंशन है इन बिजनेस एक्टिविटी के अंदर, ठीक है। तो दोनों स्टेटमेंट आपकी करेक्ट हो जाती है। अब इसके बारे में थोड़ा सा और भी चीज़ें समझ लेते हैं। जो पी एम आई जिसको परचेसिंग मैनेजर इंडेक्स बोलते हैं, ये कंसिस्ट करता है सेवरल डिफरेंट सर्वेज जो कि कंप्लाइड किए जाते हैं, जैसे into a single numerical result depending on one of several possible answer to each question, ठीक है। जो परचेसिंग पावर इंडेक्स होता है इसके अंदर एक सिंगल न्यूमेरिकल रिजल्ट्स बनाए जाते हैं जो डिपेंड करते हैं several possible answer to each question, ठीक है, जो हर एक पॉसिबल आंसर देते हैं हर एक क्वेश्चन के ऊपर, ठीक है। और जो मोस्ट कॉमन एलिमेंट्स होते हैं इंक्लूड जैसे new orders, factory output, employment, suppliers, deliveries times and stocks of purchasing, इन सभी चीज़ों के ऊपर भी काफ़ी ज़्यादा एलिमेंट्स इसी के अंदर इंक्लूड होते हैं। और जो मोस्ट कॉमन आंसर्स होते हैं वो भी इंक्लूड इसी के अंदर किए जाते हैं, जैसे इंप्रूवमेंट के ऊपर, नो चेंज एंड डिटोरिएशन, ठीक है। तो इन सभी चीज़ों के ऊपर भी इसी के अंदर वर्क देखा जाता है। And a reading above fifty suggests an improvement, expansion, while a reading below fifty suggest deterioration and contraction. अगर जो रीडिंग है, ठीक है, वो फिफ्टी सजेशन के ऊपर है, मतलब जो परचेसिंग मैनेजर इंडेक्स है इसकी जो रीडिंग है ये फिफ्टी सजेस्ट मतलब फिफ्टी डिनोट्स के ऊपर कर रही है, ठीक है, मतलब जो डिनोशन जो डिनो जो यहाँ पे डिनोट किया जा रहा है ये फिफ्टी सजेस्ट के ऊपर है, तो इसको बोला जाता है इम्प्रूवमेंट या फिर एक्सपेंशन। अगर ये बिलो है फिफ्टी तो इसको बोला जाता है डिटोरिएशन या फिर कॉन्ट्रैक्शन, ठीक है। तो ये भी आपको याद रखना है, ये भी इंपॉर्टेंट इन्फॉर्मेशन थी। नेक्स्ट क्वेश्चन पर चलते हैं। Next question is which of the following island is और are the union territory of Lakshadweep. तो कौन सा island union territory of Lakshadweep का पार्ट है? ऑप्शन है Agatti island, Bangaram island, Kadmat island. Select the correct option, ठीक है, करेक्ट ऑप्शन आपको सेलेक्ट करना है। ऑप्शन है one and two, two and three, one and three and all of the above. Video को पॉज करिए एंड आंसर दीजिए। चलिए देख लेते हैं कौन सा राइट आंसर। यहाँ जो राइट आंसर है ये आपका option D, option D that the mean all of the above are right answer. जो अगाती आइलैंड है, बंगरम आइलैंड है और केदमत आइलैंड है, ये सभी इसके पार्ट है, ठीक है, कौन से? लक्षद्वीप आइलैंड के पार्ट है। अब ऑल ऑफ द अबव जो राइट हो गए, इसमें जो अगाती आइलैंड है ये सेवन पॉइंट सिक्स किलोमीटर है लॉन्ग आइलैंड, ठीक है, जो सिचुएट करता है कोरल अगाती अटॉल इन लक्षद्वीप, ठीक है, जो कहाँ पे जो अगाती अटॉल है लक्षद्वीप में वहाँ पे ये लोकेट करता है। बंगरम है, ये एक टेड्रम शेप्ड आइलैंड है जो क्लोज है Agatti and the Kavaratti in Lakshadweep island के पास। फिर खदमत आइलैंड है, ये भी इसको और एक कार्डेमोम आइलैंड के नाम से जाना जाता है और इज़ अ कोरल आइलैंड, जिसको कोरल आइलैंड के बारे में बोल, इसका नाम है जो बिलोंग करता है कोरल आइलैंड से on to the Amindivi sub group of island of the Lakshadweep, जिसको Amindivi sub group islands of the sub group भी कहा जाता है, ठीक है, लक्षद्वीप। मिनिकॉय आइलैंड जो लाई करता है साउथ ऑफ 9 डिग्री चैनल्स के ऊपर, ठीक है। जो इस ए, अभी जो मैं इमेज दिखाऊंगा उसमें शोन तो नहीं कर रहा है, but it is a part of the UT of the Lakshadweep. देखिए यहाँ आप देख सकते हैं, ठीक है, यहाँ पे आपको समझ में आएगा। ये हो गया आपका अमीनदेवी आइलैंड, ठीक है, और, और भी यहाँ पे आसपास आपके सारे आइलैंड यहाँ पे दिए हुए हैं। थोड़ा सा आप इसको जूम करके अच्छे से देखेंगे तो आपको सारे आइलैंड यहाँ पे पता चल जाएगा, ठीक है। ये हो गया आपका कवरत्ती आइलैंड, ठीक है, इधर पे ये हो गया लोकादीप सीव, और, और अगर आप देखिए तो यहाँ पे थोड़ा सा इमेज को जूम कर लीजिए अच्छे से और ज़्यादा एक्सप्रेशन समझ में आएगा। एक सेकेंड, ये देखिए, ठीक है, ये देखो, अब अब तो पूरा चीज़ें सारी चीज़ें ही क्लियर हो जाएंगी। यहाँ पे आपको सारी चीज़ें क्लियर कट दिख रही होगी। अकाती आइलैंड है, ठीक है, ये पेम आइलैंड है, कवारम आइलैंड है, और यहाँ पे कलपुट्टी आइलैंड है। तो सारी चीज़ें यहाँ पे विजिबल है। अब I think आपको अच्छे से समझ में आ गया होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है which of the following is or are the result of the Jammu and Kashmir reorganisation act 2019। देखिए 5 अगस्त है, इंपॉर्टेंट बन जाता है। आज ही के दिन 370 को वहाँ से एबॉलिश कर दिया गया था जम्मू एंड कश्मीर से, तो इसके ऊपर स्टेटमेंट बने बनाया है, आपसे इस तरीके की स्टेटमेंट वहाँ से पूछी जा सकती है। फर्स्ट स्टेटमेंट है the union territory of Jammu and Kashmir is administered by the president through a lieutenant governor appointed by him, ठीक है। तो ये यूनियन टेरिटरी है जम्मू एंड कश्मीर, इसको एडमिनिस्ट्रेट किया जाता है प्रेसिडेंट के द्वारा, लेकिन किसके वहाँ पे जो लेफ्टिनेंट होते हैं, लेफ्टिनेंट गवर्नर होते हैं, वो अपॉइंट किए जाते हैं प्रेसिडेंट के द्वारा, ठीक है। सेकेंड है Jammu and Kashmir no more share its border with the state of Himachal Pradesh. मतलब अब जम्मू कश्मीर क्या करता है, एक भी बॉर्डर शेयर नहीं करता है हिमाचल प्रदेश के साथ। तो कौन सी स्टेटमेंट करेक्ट है? ऑप्शन है only one, only two, both one and two and neither one nor two. Video को पॉज करिए एंड आंसर दीजिए। चलिए समझ लीजिए राइट आंसर क्या है। राइट आंसर तो इसका ऑप्शन 1 है। Option 1 that the mean A right answer है। यूनियन टेरिटरी ऑफ जो जम्मू एंड कश्मीर है, यहाँ पे जो एडमिनिस्ट्रेट किया जाता है ये प्रेसिडेंट के द्वारा किया जाता है, लेकिन थ्रू लेफ्टिनेंट, वहाँ पे लेफ्टिनेंट वर्क करते हैं, जो इसको अपॉइंट कौन करता है, इसको अपॉइंट कौन करता है, lieutenant governor appointed by him, मतलब प्रेसिडेंट के द्वारा इसको अपॉइंटमेंट किया जाता है। But Jammu and Kashmir is touching the border with the Himachal Pradesh. मैं आपको मैप में दिखा देता हूँ, यहाँ पे आप देख लीजिए और जूम कर लेते हैं, थोड़ा सा मैप विजिबल नहीं होगा। ये जम्मू एंड कश्मीर इधर पे आपको ऊपर दिख रहा होगा, ठीक है, जम्मू एंड कश्मीर हो गया और ये आगा हिमाचल प्रदेश हो गया, दोनों बॉर्डर टच करते हैं, तो सेकंड स्टेटमेंट इसलिए गलत हो जाती है, ठीक है। अब नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं। Next question is what does the Good Friday Agreement relate to. तो गुड फ्राइडे एग्रीमेंट किससे रिलेट करता है? ऑप्शन है Israel Palestine peace treaty, second है सऊदी अरेबिया हुदई की सीज फायर एग्रीमेंट, थर्ड है peace deal to end the Northern Ireland troubles, fourth है इंडिया भूटान फ्रेंडशिप ट्रीटी। तो किससे रिलेट करता है? वीडियो को पॉज करके आंसर दीजिए।
चलिए देख लीजिए राइट आंसर क्या है। राइट आंसर इसका है peace deal to end the Northern Ireland trouble, ठीक है। नॉर्दर्न आयरलैंड में जो भी ट्रबल्स थे उसको एंड करने के लिए ये एक पीस डील थी, जिसको क्या बोला जाता है, इसको गुड फ्राइडे एग्रीमेंट कहा जाता है, जो फ्राइडे के दिन साइन किया गया था, ठीक है। और इसके बारे में समझ लीजिए, लेट 1960 में Northern Ireland was plunged into a violent conflict. काफ़ी ज़्यादा वहाँ पे कन्फ्लिक्ट था रिपब्लिकन्स के बीच में, जो चाहते थे कि जो प्रोविंस है to become a part of United Ireland, जो यूनाइटेड आयरलैंड का पार्ट बन जाए, और जो यूनाइट्स थे वो ये चाहते थे कि जो मतलब जो remain within the United Kingdom, ठीक है, और जो यूनाइट्स थे वो चाहते थे कि जो बचा हुआ भाग है वो यूनाइटेड किंगडम के पास ही रहे, इसलिए ये जो रिपब्लिकन्स थे और जो यूनाइट्स थे इन दोनों के बीच काफ़ी ज़्यादा ट्रबल्स हो गया था, ठीक है। और 1990 में आफ्टर टू ईयर्स टॉक्स के बाद थर्टी ईयर्स ऑफ कन्फ्लिक्ट जो चला, ठीक है, मतलब थर्टी ईयर कन्फ्लिक्ट था जिसमें दो साल बातें की गई, उसके बाद गुड फ्राइडे एग्रीमेंट जिसको बेलफेस्ट एग्रीमेंट भी कहा जाता है, ये साइन किया गया, और जिसका रिजल्ट था कि new government being form that would see power being shared between unites and the nationalist, ठीक है। जिस जो नई गवर्नमेंट बनी उसने फॉर्म कर दिया एक, एक नई गवर्नमेंट जिसने पावर को शेयर कर दिया यूनाइट्स और नेशनलिस्ट के बीच में, ठीक है। और ये जो एग्रीमेंट था was formally made between the British and the Irish government, जिसको सबसे पहले किस दोनों किस गवर्नमेंट के बीच इसको बनाया गया था, तो ये British and Irish government and eight political parties of Northern Ireland और आठ पॉलिटिकल पार्टीज जो नॉर्दर्न आयरलैंड की थी उनके बीच इसको बनाया गया था, ठीक है। तो यहाँ पे आप देख लीजिए ये नॉर्दर्न आयरलैंड में है, ये जो कंट्रीज़ थी इनके बीच काफ़ी ज़्यादा रस्साकसी उस समय रहती थी, जो आपको समझ में जाएगा, ठीक है। ये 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 तो ये कंप्लीट आज का डिस्कशन था, ठीक है। तो ये भी आपको अच्छे तरीके से ये क्वेश्चन भी समझ में आ गया होगा। चलिए, तो these were the ten important current affair. I hope आपको अच्छे तरीके से सारे समझ में आ गए होंगे। तो प्लीज़ वीडियो को लाइक कर दीजिएगा अगर आपको अच्छा लगा हो, और अच्छा ना लगा हो तो डिसलाइक करके मुझे फीडबैक जरूर दीजिएगा, लेकिन फीडबैक जरूर देना और सारे आंसर आपको कमेंट में करना बिल्कुल भी मत भूलना, ठीक है। एंड वीडियो को जितना हो सके उतना शेयर करिए ताकि हर किसी को इस वीडियो का लाभ मिल सके, ठीक है, वो अच्छे तरीके से एंजॉय कर सके। जिनके पास सुविधा नहीं है कि वो कोचिंग जा सकें अदर इंस्टीट्यूट में, तो वो इन वीडियो से अपना काफ़ी हद तक हद तक डिस्कशन और ज़्यादा इन्हेंस कर सकते हैं, ठीक है। So thank you for watching, have a good day.